हेलो स्टूडेंट्स, मैं संदीप सिंह welcome करता हूं आपका Magnet Brains Hindi में, जहां पर मिलता है आपको free education from class six to twelfth. मतलब यहां पे आपको कुछ चैप्टर्स देखने के बाद किसी भी तरीके का गोल्ड सब्सक्रिप्शन या प्रीमियम सब्सक्रिप्शन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि हम आपके लिए लेकर आते हैं क्वालिटी कंटेंट्स एक्सपीरियंस टीचर्स के साथ, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो जैसा कि हम मिला करते हैं अपने Physics सब्जेक्ट के साथ, जो हमारे विज्ञान का ही एक हिस्सा है, और हम आज चर्चा करने जा रहे हैं हमारे Chapter नंबर 10 की, गुरुत्वाकर्षण की। तो इस सेशन में हम देखेंगे आज गुरुत्वाकर्षण बल कहते किसको है और गुरुत्वाकर्षण बल के सार्वत्रिक नियम की। तो भाई शुरू कर लेते हैं हम इस Chapter को, गुरुत्वाकर्षण को। तो सबसे फर्स्ट तो हमारे पास यही बात आती है कि गुरुत्वाकर्षण होता क्या है। तो गुरुत्वाकर्षण नाम से क्लियर है, गुरुत्व प्लस आकर्षण। ये जो है ये दो शब्दों से मिलकर के बना है भाई, क्या? गुरुत्व प्लस आकर्षण। तो गुरुत्व और आकर्षण में सिंपली ऐसा समझा जा सकता है कि गुरुत्व जो वर्ड है, ये वर्ड आया है द्रव्यमान के लिए। ये वर्ड किसके लिए भाई? द्रव्यमान के लिए। और आकर्षण का मतलब तो समझ में आता ही है ना भाई कि अगर कोई बल, कोई बल जो अस्पर्शी बल हो, बिना टच किए लगाया जाता और वो खींच रहा हो, आकर्षण का मतलब क्या होता है भाई? खिंचाव। तो मतलब दो द्रव्यमानों के बीच में जो खिंचाव होगा उसी को हम क्या कहेंगे? गुरुत्वाकर्षण। और ये जो बल लग रहा है तो इसलिए इसको क्या नाम दे दिया? गुरुत्वाकर्षण बल। मतलब ये समझ में आया कि इस एनवायरनमेंट में, इस यूनिवर्स में बेसिकली अगर दो द्रव्यमान हैं कहीं पर, तो वो दोनों द्रव्यमान एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। उसकी कुछ शर्तें हैं, कुछ कंडीशंस हैं हम जिसकी चर्चा करेंगे। लेकिन ये समझ में आता है कि दो द्रव्यमान अगर हो एक दूसरे के आसपास तो भाई दोनों द्रव्यमान एक दूसरे को आकर्षित करती है, खींचती है हमेशा, और इसी खिंचाव, इसी खिंचाव को हम कहते हैं भाई गुरुत्वाकर्षण बल। प्रारंभ में इसको है ना न्यूटन ने भाई दिया था 1665 1666 के आसपास। एक्चुअल फिगर नहीं होता इसका, है ना, इसके आसपास उन्होंने दिया था, इसलिए एक रफ फिगर रखा हुआ है यहां पे कि 65 66 में एक सेब को गिरता देख करके किया था। अब जरा थोड़ी सी और बात करते हैं भाई। तो क्या है, कुछ ऐसी कहानियां प्रचलित हैं जिसके अंतर्गत ये कहा जाता है कि भाई जो न्यूटन थे वो एक बागीचे में बैठे थे सेब के पेड़ के नीचे, और उन्होंने देखा कि एक सेब टूट करके नीचे गिर रहा है।
तो जब उन्होंने सेब को टूट करके नीचे गिरता हुआ देखा तो उनके दिमाग में ख्याल आया, भाई न्यूटन कोई नॉर्मल व्यक्ति तो थे नहीं, आपको पता ही है, लगभग हर जगह इनके नियम, इनके लॉज अवेलेबल है। तो मतलब बहुत सारी चीजों की खोज करी थी इन्होंने, बहुत सारी चीजों बताया इन्होंने, बहुत सारे नियम प्रतिपादित किए इन्होंने। तो भाई उनको एक ख्याल आया, और ख्याल कैसा आया कि ये सेब नीचे ही क्यों गिरा, ये ऊपर क्यों नहीं चला गया, ये वहां से गिर करके इधर दाहिने चला जाता, बाएं चला जाता, किसी कोण पे निकल जाता, वो नीचे ही क्यों गिरा, सीधा नीचे क्यों गिरा? ऐसा कहा जाता है। कुछ लोगों का कहना है कि भाई ये जो न्यूटन थे ये आ, एक खिड़की में से बैठ करके अपने बागीचे को देख रहे थे, वहां पे एक फल टूट करके नीचे गिरा। तो बहुत सारी कहने की बातें हैं, लेकिन सिंपल सॉर्टेड एक बात समझ में आती है, सभी में एक ही चीज कहा गया कि कोई फल टूट करके नीचे ही क्यों गिरेगा? अगर वो मुक्त पतन कर रहा है, टूट करके नीचे गिर रहा है भाई, तो नीचे गिरने के बजाय ऊपर चला जाता ना, किसी और दिशा में चला जाता, नीचे ही क्यों गिरेगा? ये विचार उनके मन में आया और उन्होंने खोज कर डाली किसकी? गुरुत्वाकर्षण बल की। इसके बाद उन्होंने ये बता दिया कि भाई ये जो सेब था उसके अंदर द्रव्यमान है और हमारी पृथ्वी सभी द्रव्यमानों के ऊपर एक बल लगा रही है, जिसके कारण वो सभी ऑब्जेक्ट खींचे चले जाते किस पर? पृथ्वी की सतह पर। और इच्छुक कहां होते हैं जाने की? तो पृथ्वी के केंद्र पर। मतलब ये जो गुरुत्वाकर्षण बल लग रहा है वो कहां से लग रहा है भाई? पृथ्वी के केंद्र की ओर लग रहा है। क्योंकि सतह के नीचे अब गड्ढा खोद करके ऐसे घुस तो नहीं जाएगा, है ना। तो क्या होता है भाई, सतह तक आकर के वो ऑब्जेक्ट रुक जाता है। तो मतलब समझ में आती है कि कोई ऑब्जेक्ट अगर गिरे तो वो कहां आएगा भाई? पृथ्वी की सतह पे। हम भी अगर खड़े हैं, चल फिर पा रहे हैं या कुछ भी है, तो भाई पृथ्वी की सतह पर है ना। ये जुड़े होने का कारण क्या है भाई कि गुरुत्वाकर्षण बल है। पृथ्वी एक बल लगा रही है, गुरुत्वाकर्षण बल हमारे ऊपर। क्यों? क्योंकि हम भी तो एक द्रव्यमान है और पृथ्वी भी एक द्रव्यमान है। तो दो द्रव्यमान जब होंगे तो दोनों के बीच में एक आकर्षण बल होगा। यही तो बात कहा था गुरुत्वाकर्षण में, ठीक है ना। तो मतलब यह कहा गया था कि किसी भी दो द्रव्यमान के बीच लगने वाले आकर्षण बल को गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। किसी भी दो, कोई से भी दो ऑब्जेक्ट होने चाहिए, अगर उनके बीच में अगर लग रहा है आकर्षण बल तो उसी को हम कहेंगे भाई गुरुत्वाकर्षण बल। ऐसा जरूरी नहीं है कि एक पृथ्वी होना चाहिए, दूसरा चांद होना चाहिए। भाई इसी गुरुत्वाकर्षण बल के कारण जो हमारे सोलार सिस्टम है, जो सूर्य है, उसके चारों तरफ पृथ्वी, बुध, शुक्र, शनि, ये पूरे ग्रह उसके चारों तरफ परिक्रमा कर रहे हैं। या फिर यूं कहूं कि पृथ्वी के चारों तरफ जो चंद्रमा परिक्रमा कर रहा है वो भी इस गुरुत्वाकर्षण के कारण ही है भाई। अगर मैं ऐसा कहूं कि कोई दो ऑब्जेक्ट, जैसे एक टेबल पे एक बुक और एक दूसरी बुक, ये दोनों बुक एक दूसरे के आसपास रखी हो, तो ये दोनों बुक भी एक दूसरे को खींच रही है, दोनों के बीच में भी आकर्षण बल का काम हो रहा है, गुरुत्वाकर्षण बल वहां पर भी लग रहा है भाई। जरूरी नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ इसके और पृथ्वी के बीच में लगे, इसके और पृथ्वी के बीच में लगे, इनके दोनों के बीच में नहीं लगे, बिल्कुल लगेगा। दो व्यक्ति एक दूसरे के करीब में हैं तो उन दोनों के ऊपर भी एक दूसरे के पास खिंचाव हो रहा है, वो दोनों एक दूसरे को खींच रहे। कुल मिलाकर के समझ में आता है कि अगर कहीं पर भी द्रव्यमान आ गया तो वो दूसरे द्रव्यमान को अपनी तरफ आकर्षित करने का गुण रखेगा और यही गुरुत्वाकर्षण होगा। ठीक है, मतलब ये जो है एक अस्पर्शी बल है और सदैव द्रव्यमानों को आकर्षित करता है। अस्पर्शी भाई, इसको टच करने की आवश्यकता नहीं होती, ये दूर से ही लग जाता है। मैं अगर इसको छोड़ दूं तो यहां से देखिए गिर गया। अब इसको गिरने के लिए भाई मुझे ऐसा टच नहीं करना पड़ा, ये अपने आप गिरना शुरू हो गया। ये अस्पर्शी बल है, जो इसके ऊपर गुरुत्वाकर्षण बल कार्य कर रहा है वो अस्पर्शी बल। चलिए, तो अब हम जरा बात करते हैं इससे थोड़ा सा आगे कि ये किस तरीके से होगा। मतलब जैसे दो द्रव्यमान है, एक हमारे पास ये m1 है, एक हमारे पास m2 है, और दोनों को d दूरी पर रख दिया। एक m1 है, एक m2 है, और दोनों को d दूरी पर रख दिया, तो क्या होगा? तो इसी को हम कहते हैं भाई गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम। गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम मतलब इसको कहा जाता है universal law of gravitation. Universal क्यों भाई? ये सिर्फ हमारे पृथ्वी के लिए वैलिड नहीं है, या फिर हमारे सूर्य और पृथ्वी के लिए वैलिड नहीं है, सूर्य और चांद के लिए या फिर पृथ्वी और चांद के लिए सिर्फ वैलिड नहीं है। ये वैलिड है इस यूनिवर्स में किसी भी गैलेक्सी में चले जाए, कहीं पर भी चले जाए, एक छोटे से छोटे द्रव्यमान से ले लें, मतलब एक कण, एक अणु की बात कर ले, एक परमाणु की बात कर ले, उस पे भी वैलिड है। और ये एक बड़े से बड़े ग्रह पे भी वैलिड है, एक बड़े से बड़ा सोलार सिस्टम पे वैलिड है, एक बड़ी से बड़ी गैलेक्सी पे भी वैलिड है भाई। मतलब इस ब्रह्मांड में हर एक चीज जिसके पास द्रव्यमान है उसके पास ये जो गुरुत्वाकर्षण है, गुरुत्वाकर्षण बल है, वो है भाई। और ये जो नियम है, जो नियम इन्होंने दिया था, वो हर जगह वैलिड है, हर कहीं पे वैलिड है, सिर्फ पृथ्वी की सतह पे नहीं। तो क्या नियम था भाई? तो इनका नियम ये था कि दो द्रव्यमान, एक द्रव्यमान है हमारा m1 और दूसरा द्रव्यमान है m2, इन दोनों को एक दूसरे के क्षेत्र में रख दिया जाए। क्या करना है? इन दोनों को एक दूसरे के क्षेत्र में रख दिया जाए। तो देखिए भाई ये किस प्रकार से, ये ऐसा हो जाएगा कि हमारे पास दो द्रव्यमान है ना, एक द्रव्यमान के कारण, एक द्रव्यमान लेता हूं मैं, उस द्रव्यमान के कारण हमारे पास एक हमको ये देखने को मिला कि भाई एक द्रव्यमान के कारण ये एक क्षेत्र बन गई, ठीक है, और एक दूसरा द्रव्यमान है उसके कारण ये एक क्षेत्र बन गई, ठीक है। अब ये दो द्रव्यमानों को भी बना लेते भाई, तो ये दोनों द्रव्यमान जो है हमारे वो ये हो गए। चलिए एक यहां पे ये द्रव्यमान हो गया, एक इधर बना लेते हैं, ये एक द्रव्यमान हो गया। ये दोनों द्रव्यमानों की अगर मैं बात करूं तो यहां पर मुझे देखने को मिलता है कि ये जो फर्स्ट द्रव्यमान है, ठीक है, और ये जो सेकंड द्रव्यमान है, इन दोनों द्रव्यमानों द्वारा जो बल लगाया जाएगा उसके लिए एक इफेक्टिव डिस्टेंस है। इन दोनों के बीच की ये जो दूरी है, ठीक है ना, इसको हम इफेक्टिव डिस्टेंस के नाम से जानते हैं। इसको हम कहते हैं भाई प्रभावी लंबाई। ये जो है हमारी, ये क्या हो जाती है भाई, ये है हमारी प्रभावी लंबाई। तो यहां से यहां तक की दूरी को मैं कह लेता हूं भाई डी, यहां से यहां तक की जो दूरी है इसको मैं कह लेता हूं डी। और ये जो द्रव्यमान है ये हमारा m1 है और ये जो मेरा द्रव्यमान है m2 है। ये दोनों एक दूसरे के क्षेत्र में रखे होने चाहिए, ये कंडीशन है भाई। अगर मान लीजिए m1 कहीं यहां बाहर है, ऐसा ये जो m1 है ये यहां कहीं पर है, m1 की ये क्षेत्र है और m2 की ये क्षेत्र है। ये देखिए ये रहा m2 और ये रहा मेरा m1। अब m1 और m2 यहां पर रखे तो ये किसी काम के, ये m1 रखा है भाई और ये रखा है m2, ये मेरे किसी काम के नहीं है। कोई गुरुत्व क्षेत्र एक दूसरे को क्रॉस नहीं कर रहा है, इसका मतलब दोनों एक दूसरे के क्षेत्र में नहीं है, मतलब इन दोनों के गुरुत्वाकर्षण बल का कोई लेना देना एक दूसरे के ऊपर नहीं है। मतलब मैं ये कहूं कि मेरा सोलार सिस्टम, जो हमारा सोलार सिस्टम है, इस सोलार सिस्टम के बाहर किसी और दूसरे सोलार सिस्टम का गुरुत्वाकर्षण बल हमारी पृथ्वी के ऊपर लग रहा है तो नहीं भाई, कोई लेना देना नहीं है। दो छोटे छोटे कण और बहुत दूर रखे हैं तो दोनों के ऊपर कोई आकर्षण प्रतिकर्षण बल नहीं हो रहा है। यह जरूरी है कि ये दोनों आकर्षण या प्रतिकर्षण बल करने के लिए दोनों एक दूसरे के फील्ड में रखे हो भाई, एक दूसरे के क्षेत्र में रखे हो। ये रखे दोनों एक दूसरे के क्षेत्र में। जब ये दोनों एक दूसरे के क्षेत्र में रखेंगे तो दोनों में लगने वाला आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण, सॉरी आकर्षण सिर्फ भाई, इसमें लगने वाला सिर्फ और सिर्फ आकर्षण बल, ठीक है, ये जो अस्पर्शी बल है ये सिर्फ आकर्षण बल लगाता है क्योंकि ये द्रव्यमान है। अगर इसी की जगह ये चुंबक होते, देखिए और भी ऐसे लोग हैं जो अस्पर्शी बल लगाते हैं, चुंबक है, आवेश है, ये अस्पर्शी बल लगाते हैं। चुंबक में आपको पता है सिर्फ आकर्षण नहीं होता, प्रतिकर्षण भी होता है, है ना, विकर्षण भी होता है। आवेशों में भी आकर्षण और प्रतिकर्षण दोनों होता है। जैसे आपने चुंबक में देखा, साउथ और नॉर्थ पोल रखेंगे चिपक जाएगा, साउथ और साउथ पोल रखेंगे वो बाहर दूर हट जाएगा। लेकिन यहां पर जो है द्रव्यमान के केस में, गुरुत्वाकर्षण के केस में सिर्फ और सिर्फ आकर्षण होता है। तो इन पे लगने वाला आकर्षण बल F। पहला तो यह नियम है कि इन दोनों के द्रव्यमानों के समानुपाती होता है। मतलब क्या हो गया भाई, द्रव्यमानों के गुणनफल के समानुपाती, गुणनफल के क्या हो गया भाई, समानुपाती। अब ये दोनों के गुणनफल के समानुपाती हो गया, मतलब क्या लिख सकता हूं, F जो है ये समानुपाती हो जाएगा किसके, m1 गुणा m2, दोनों का द्रव्यमान। मतलब एक बात समझिए, अगर मुझे द्रव्यमान बढ़ा दिया किसका, m1 का, तो ये बल का मान भी क्या होगा, बढ़ जाएगा। अगर m2 का द्रव्यमान बढ़ा दिया तो भी बढ़ जाएगा। अगर किसी एक का द्रव्यमान कम कर दिया तो इसका जो बल का मान है वो कम हो जाएगा। मतलब इसके भा, इसके द्रव्यमान पे निर्भरता है इसकी। दूसरा, इनके बीच की दूरी के वर्ग के जो होता है वो व्युत्क्रमानुपाती होता है, वन अपॉन डी स्क्वायर। मतलब क्या, दूरी अगर आप दो यूनिट से बढ़ाइएगा तो इन दोनों के बीच में फोर्स जो है वो चार यूनिट से कम हो जाएगा। ये देखिए, इसका मतलब यही तो होता है। यहां पे अगर d की जगह पे मैं रखता हूं दो, तो वन अपॉन टू का स्क्वायर मतलब वन अपॉन फोर। मैंने दूरी को d को कितना लिया था भाई, टू, लेकिन फोर्स कितना कम हो गया, वन चौथाई, एक बटा चार। ठीक है, मतलब क्या समझ में आता भाई कि ये जो होता है, आप अगर ऑब्जेक्ट को दो मीटर के लिए हटाएंगे तो फोर्स जो है एक चौथाई रह जाएगी। अगर आप चार गुनी दूरी पे कर देंगे तो जो फोर्स है वन अपॉन सिक्सटीन टाइम्स हो जाएगा। मतलब कहने का सिंपल सॉर्टेड लाइन में यह है कि भाई जो दूरी होती है उसके वर्ग का ये बल जो है वो व्युत्क्रमानुपाती होता है। आप नीचे वाली ये वैल्यू को बढ़ाते चले जाएंगे, ये बल का मान घटता चला जाएगा। ये व्युत्क्रमानुपाती कहलाता है, ये समानुपाती कहलाता है। समानुपाती का मतलब क्या भाई, जो परिवर्तन राइट साइड में होगा वही परिवर्तन यहां भी होगा। अगर ये बढ़ रहा है तो ये भी बढ़ेगा, ये अगर घट रहा है तो ये भी घटेगा। लेकिन यहां पे अगर d का मान बढ़ेगा तो बल का मान घटेगा, अगर d का मान घटाएंगे तो F का मान जो है वो बढ़ जाएगा। ठीक है, तो मतलब क्या समझ में आता है कि भाई यहां पे हमने जो दो नियम जो दो नियम हमने बनाए, ये दोनों नियम कह रहे हैं कि भाई जो दोनों के बीच में लगने वाला गुरुत्वाकर्षण बल है वो उन दोनों के द्रव्यमानों के और दूरी के ऊपर निर्भर करता है भाई। अब इन दोनों समीकरणों को अगर मैं मिला लूं तो मुझे क्या देखने को मिल जाएगा भाई, तो इन दोनों समीकरणों को अगर हम मिला लेते हैं तो हमें देखने को मिलता है, देखिए कि जो दोनों गुणनफल के समानुपाती हो गए m1 m2, और जो फोर्स लग रहा है वो वन अपॉन डी स्क्वायर हो गया। यहां पे सफिक्स में जी लिखने का मतलब क्या है भाई, गुरुत्वाकर्षण बल, इसका मतलब हो गया गुरुत्वाकर्षण बल, gravitational force. अब क्या करें, तो समीकरण एक और इसको मान लेता हूं समीकरण दो, तो मैं यहां पे लिखता हूं समीकरण एक तथा दो से, समीकरण एक तथा दो से।
तो समीकरण एक तथा दो से क्या समझ में आएगा कि ये जो F है ये समानुपाती हो गया किसके, m1 m2 upon d square के, m1 m2 upon d square के। अब क्या कर दूं, तो अब भाई ये जो समानुपातिक चिन्ह है इसको हटा देता हूं मैं। जब इस समानुपातिक चिन्ह को हटाएंगे तो एक कांस्टेंट आएगा g m1 m2 upon d square. अब थोड़ी सी बात कर ली जाए कि कांस्टेंट की, ये क्यों आएगा भैया कांस्टेंट, तो जरा कांस्टेंट आने की भी बात कर ले, जो यहां से हमको देखने को मिल रहा है कि F समानुपाती हो गया था मेरा m1 m2 upon d square. Further जब मैंने इसको कैलकुलेट किया, आगे बढ़ाया, समानुपातिक चिन्ह हटाया, तो मैंने यहां पे लिख दिया भैया g m1 m2 upon d square. तो ये g को हम सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण कांस्टेंट कहते हैं। तो ये g आया क्यों? तो देखिए जब भी समानुपातिक चिन्ह की बात करेंगे ना, जब कहीं पे भी आपसे बात की जाएगी समानुपाती, तो समानुपाती का मतलब क्या होता है भाई, ये बता रहा है सिर्फ और सिर्फ रिलेशनशिप। ये क्या बता रहा है सिर्फ और सिर्फ भाई रिलेशनशिप, संबंध बता रहा है। ये संबंध कैसा, तो आप इस प्रकार से समझिए। जैसे एक बात समझते हैं, अगर हम खरीदने गए हैं पेन, तो जितना ज्यादा कलम खरीदेंगे उतना ज्यादा रुपया लगेगा। ये संबंध है ना कि ये अमाउंट बता रहा है कि भाई बीस रुपया लगेगा कि पचास रुपया लगेगा, ये थोड़ी कह रहे हैं। सिर्फ ये कह रहे हैं कि अगर ज्यादा कलम खरीदेंगे तो ज्यादा रुपए देने पड़ेंगे, कम कलम खरीदेंगे कम रुपए देने पड़ेंगे, बस इतनी सी बात हो रहा है। तो ये रुपया और कलम के बीच में क्या संबंध, ठीक है। और ये समानुपाती है, समानुपाती मतलब ज्यादा कलम खरीदिएगा तो ज्यादा रुपया देना पड़ेगा, कम कलम खरीदेंगे कम रुपया देना पड़ेगा। अब भाई कितना देना पड़ेगा ये नहीं बता पा रही है, ये सिर्फ और सिर्फ रिलेशन बता पा रहे, एक वैल्यू नहीं बता पा रहे। तो वो अगर वैल्यू आपको चाहिए तो मैंने कहा कि भैया आप इसमें रुपया बराबर का यहां पे अगर चिन्ह लिखते हैं, ये समानुपाती का चिन्ह हटा के बराबर लिखना चाहते हैं तो यहां गुणा करना पड़ेगा रेट ऑफ वन पेन, या मैं सीधे लिख देता हूं रेट से, rate into number of pen. अब इसका क्या मतलब रहा भाई, रेट जो है ये कैसा होने वाला है, ये रेट जो रहेगा ये कांस्टेंट रहेगा। जैसे आप समझिए, मैंने कहा कि भाई मुझे कितना रुपया देना पड़ेगा अगर पांच रुपए एक पेन की कीमत है और दस पेन खरीदता हूं, तो बोले भैया पचास, कितना पचास। और इसी प्रकार से अगर मैंने यहां बीस पेन खरीदता तो कितना देना पड़ता सौ, तीस पेन खरीदता तो कितना हो जाता भाई डेढ़ सौ। लेकिन इन सभी में आप देखें तो ये पांच जो है ये कांस्टेंट रहने वाला है, ये नहीं बदलने वाला। तो इसी चीज को कहते हैं भाई, ये जब रिलेशनशिप आती है ना तो उस रिलेशनशिप में मुझे एक गुणा करना पड़ता है एक संख्यात्मक मान का, एक कांस्टेंट का।
इसका दूसरा कारण भी है। जैसे मान लीजिए आपके पास में एक रेशियो है x upon Y का, x का मान मान लीजिए पंद्रह है और y का मान जो है दस है। आप इसको काटेंगे कितना हो जाएगा, तो ये पांच तिया पंद्रह, पांच दूनी दस। आप लिखेंगे भैया x upon Y जो है वो तीन बटा दो है। तो क्या यहां से लिख सकता हूं कि x तीन है और y दो है? आप कहेंगे ना बिल्कुल गलत है, क्योंकि x कितना था, x था पंद्रह और y कितना था भाई, y था दस। तो दोनों में क्या कैंसिल हो गया, पांच, एक कांस्टेंट कैंसिल है। अगर यहां पे भी पांच का गुणा कर दूं, यहां पे भी पांच का गुणा कर दूं, तो ये पंद्रह बटा दस हो जाएगा। मतलब ये पांच क्या है, वो स्थिरांक है। ये जो पांच जो यहां पे बना था वो क्या है भाई, वो स्थिरांक है। पांच जो यहां पे बन रहा है ये पांच स्थिरांक है, ये कांस्टेंट है, ये जो दिख रहा है ये कांस्टेंट है। तो मतलब यहां से एक चीज समझ में आती है कि भाई जब कभी भी इसका, जब कभी भी समानुपातिक चिन्ह हटाएंगे हमारे पास एक कांस्टेंट आता है। जैसे यहां पे जो दिख रहा है g एक कांस्टेंट वैल्यू है, ठीक है ना। तो अब g की थोड़ी सी और बात कर ले, ये g जो है क्या है भाई, कांस्टेंट हो गया है ना। इस g को ही हम कहते हैं सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक, इसी को कहते हैं हम सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक, ठीक है। अब थोड़ी सी बात इसकी है कि अब ये g की वैल्यू क्या होगी। तो देखिए g की वैल्यू अभी हम जस्ट आगे चल के कैलकुलेट भी करेंगे, है ना, लेकिन अभी के लिए मैं यहां पे एक्सप्लेन कर दूं तो अगर मैं यहां तिर्यक गुणा कर देता हूं, तिर्यक गुणा, तो तिर्यक गुणा से क्या मिलेगा आपको, तो देखिए तिर्यक गुणा के फलस्वरूप मुझे मिल जाएगा यहां पे G M one M two, है ना, ये G M one M two into F D square. अब क्या कर दो भाई, तो G is equals to बन गया मेरा एफ डी स्क्वायर अपॉन में एम वन एम टू, ठीक है। अब क्या किया जाए, तो भाई ये तो G का मान आ गया। अब इसकी इकाई की बात कर लूं मैं, तो इसकी अगर इकाई लिखना चाहते हैं तो आपको पता है ये क्या है भाई, बल। F क्या है यहां पे, F जो है ये है बल, F क्या है, F बल है। D क्या है, D है दूरी, और M1 and M2 ये दोनों ही क्या है भाई, ये जो है ये द्रव्यमान है। तो F का जो इकाई होगा, जो बल का इकाई होता है वो क्या होता है, न्यूटन। दूरी की क्या इकाई होती है, डी स्क्वायर लिखा हुआ है भाई, तो दूरी की मीटर, तो मीटर स्क्वायर अपॉन द्रव्यमान केजी में, तो ये क्या हो जाएगा, केजी गुणे केजी, मतलब इसकी इकाई आ गई न्यूटन मीटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर। ये जी की इकाई है।
और ये जी की इकाई बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है भाई। इसकी एक वैल्यू भी है, इसकी एक वैल्यू भी है, कितनी? 6.67 into ten to the power minus eleven newton metre square पर केजी स्क्वायर। इसकी यूनिट भी अपने आप में इंपॉर्टेंट है और इसकी वैल्यू भी इंपॉर्टेंट है। ये दोनों ही चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है भाई, इसको हमेशा हमेशा के लिए ध्यान रखेंगे। इस चैप्टर में तो काम आएगा ही आएगा, इसके आगे भी काम आता रहेगा। ये ये बिल्कुल डेंजर साइन, क्योंकि भैया ये बिल्कुल ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि ये जो है ना, ये ये सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण कांस्टेंट है, ये पूरे यूनिवर्स में वैलिड है भाई। ये सिर्फ और सिर्फ पृथ्वी पर नहीं, ये हमारे पूरे यूनिवर्स में वैलिड है, हर जगह ये वैलिड है, ठीक है। अब थोड़ी सी और चर्चा कर ली जाए इसी में, इसी फॉर्मूले के अकॉर्डिंगली कि ये जो समानुपाती और व्युत्क्रमानुपाती जो लिखा गया था इसका क्या तात्पर्य है। तो ये समानुपाती और व्युत्क्रमानुपाती का सिंपल सा तात्पर्य यह है कि हमारे पास जो रिलेशनशिप आई है F इक्वल्स टू आया है G M one M two upon D square. अब मैं अगर एक कंडीशन बोलता हूं कि यदि यहां पे द्रव्यमान m1 को दो गुना कर दे, 2m कर दे, तो क्या देखने को मिलेगा भाई? तो F is equals to आपको देखने को मिल जाएगा G two M one into M two upon D square. अगर आप इसको और बात करते हैं तो इसको F dash लिख लेता हूं, नया ना बदल गया मास, ये कितना हो जाएगा भाई? इस टू को बाहर कर दीजिए, नंबर जो लिखा है इसको बाहर कीजिए, अंदर क्या बचेगा? G M one M two upon D square. अब आपको पता है कि ये जो है G M one M two upon D square है तो एफ है, मतलब अल्टीमेटली आपके सामने आ गया कि एफ डैश हो गया किसके बराबर? ट्वाइस ऑफ एफ के बराबर। क्या हुआ था? आपने द्रव्यमान को दो गुना किया तो यहां पे बल दो गुना हो गया, सिंपल। समानुपाती का यही मतलब होता है। इसी प्रकार से मैं व्युत्क्रमानुपाती को भी एक्सप्लेन कर लूं तो अगर आपको मैंने d को कह दिया कि इसको 2d रख लीजिए, तो अब नया फोर्स आ जाएगा। नया फोर्स क्या लिखूंगा भाई? तो मैं लिखता हूं भाई F dash is equals to क्या होता है भाई? G M one M two upon two D का स्क्वायर, यही होगा ना, क्योंकि d becomes two D, double हो गया है। अब क्या कर देंगे, तो यहां पे भाई G M one M two upon four D square. अब ये वन अपॉन फोर को बाहर करेंगे तो अंदर क्या बच जाएगा, G M one M two upon D square. अब फिर से देखिए ना, ये जो मुझे दिख रहा है, ये जो वैल्यू मुझे जो दिख रही है क्या है भाई, एफ है। तो मतलब ये हमारा आगे क्या है, F dash is equal to one upon four times of F. आपने तो सिर्फ दो गुना किया था, एक बटा चार गुने से कम हो गई है ना, एक चौथाई रह गई। तो ये स्क्वायर हो गया ना। ये क्या लिखा है हमने, ये लिखा है F dash equals to one upon two का स्क्वायर ऑफ फोर्स, मतलब दूरी का स्क्वायर, ठीक है ना, यही तो दिख रहा है ना। मतलब अगर आपने यहां पे दूरी को डबल किया है तो फोर्स एक चौथाई रह जाएगी। एक और छोटा सा टर्म और डिस्कस कर लेता हूं मैं। अगर मुझसे ऐसा कहा जाए कि ये जो m1 है ये बराबर हो जाए किसके, m2 के, ये दोनों द्रव्यमान बराबर हो जाए तो फिर क्या होगा भाई, इसको मान लेता हूं मैं एक नया द्रव्यमान m, तो मेरे पास आ जाएगा F dash is equals to G M into M upon D square, मतलब F is equals to G M square upon D square, ठीक है। ये कब, जब दो द्रव्यमान बिल्कुल बराबर हो, तो इस स्थिति में जो बल लगेगा, दोनों द्वारा लगाया गया जो आकर्षण बल होगा बिल्कुल बराबर बल लगेगा भाई, ठीक है। दोनों द्वारा लगा हुआ बल कैसा होना है, बिल्कुल बराबर होना भाई। और ये होता है कितना भाई, M square upon D square. तो इस तरीके से कुछ केसेस इस फोर्स के फॉर्मूले से बनाई जा सकती है, कुछ केसेस इस फोर्स के फॉर्मूले से आ सकते हैं, वो ये रहे। अब ये d की जगह मैंने टू डी किया या फोर डी हो सकता है, फाइव डी हो सकता है, हो सकता है डी अपॉन टू हो जाए, है ना। उसी तरीके से यहां पर भी कुछ परिवर्तन हमको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। मतलब कुल मिलाकर के यहां से समझ में आता है कि जो गुरुत्वाकर्षण बल है, जो दो दो द्रव्यमानों के बीच में आकर्षण बल है, उसका फॉर्मूला है हमारे पास F equals to G M one M two upon D square. और अगर इसकी इकाई की बात करते हैं तो इसकी भी इकाई न्यूटन होगी भाई। क्यों? क्योंकि ये भी तो बल है ना, और बल की इकाई क्या दी थी हमने, न्यूटन। चलिए अब हम आते हैं, जरा बात करते हैं आगे। जो ये फॉर्मूला हमने निकाला है इसमें हमने देख लिया कि ये किस तरीके से वेरिएट होता है और ये जो हमारा universal law of gravitation है ये क्या होता है। तो आप तो सबसे पहले इसका स्क्रीनशॉट रखिए भाई, ये बहुत काम की चीज है, ठीक है। हम जरा देख लेते हैं इसमें कि ये जो सार्वत्रिक नियम, जो गुरुत्वाकर्षण का नियम था, है ना, ये इसके आधार पे या फिर इसकी यूटिलिटी क्या होगी, क्या महत्व है इसका, कहां कहां पे ये यूटिलाइज होंगे। तो गुरुत्वाकर्षण के सार्वत्रिक नियम का जो महत्व है भाई, सबसे पहला महत्व तो यही है कि हम इस पृथ्वी पर हैं, हम इस पृथ्वी पर हैं, यही सबसे पहला है। देखिए ये हमारी पृथ्वी, पृथ्वी के केंद्र की तरफ अगर यहां सरफेस पे कोई भी ऑब्जेक्ट होगा तो ये इसको खींच रही है कहां, केंद्र की तरफ। क्योंकि जो प्रभावकारी लंबाई की हम बात करते हैं उस समय, जैसे मान लीजिए दो द्रव्यमान है, ये द्रव्यमान एक और दूसरा, तो इन दोनों के बीच की प्रभावकारी लंबाई ये नहीं हो जाती। कौन सी लंबाई होगी भाई? तो इसमें जो लंबाई कंसीडर होती है वो होती है इसके केंद्र से इसके केंद्र तक की।
या यूँ कहूँ मैं कि जब कभी भी मुझे गुरुत्वाकर्षण बल की बात करनी होगी तो हमेशा ये किसकी तरफ लगेगी भाई? केंद्र की तरफ लगेगी, केंद्र पे, सेंटर पे लगेगी। तो अब जरा बात करें तो भाई हमें पृथ्वी से जो बाँध के रखा है, जिसके कारण हम पृथ्वी की सतह पर हैं, चल फिर पा रहे हैं, घूम पा रहे हैं, ये सब कुछ किसके कारण है भाई? ये गुरुत्वाकर्षण बल के कारण है। नहीं तो हम पृथ्वी पर नहीं होते, हम भारहीन होते, ठीक है, तैर रहे होते हैं हवा में, ठीक है। अगला, पृथ्वी के चारों तरफ जो चंद्रमा गति करता है उसका भी कारण यही भाई, जो पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की गति होती है, चंद्रमा जो परिक्रमा कर रहा है पृथ्वी के चारों तरफ, उसका कारण भाई गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम ही है, या यूँ कहूँ गुरुत्वाकर्षण बल है, है ना। नियम तो हमने कैलकुलेशंस के लिए किया है, बल है भाई। अगला, सूर्य के चारों ओर ग्रहों की गति, सूर्य के चारों तरफ जो जितने भी ग्रह हैं ये जो परिक्रमा कर रहे हैं, ये सभी ग्रह की परिक्रमा करने का कारण भी कौन है भाई? गुरुत्वाकर्षण बल। चंद्रमा तथा सूर्य के कारण जो ज्वार भाटा आता है, समुद्र में ऊँची ऊँची लहरें उठती हैं, जिसे हम इलेक्ट्रिसिटी भी प्रोड्यूस करने के लिए यूटिलाइज करते हैं, ये सब कुछ इसके उदाहरण है, या फिर कह सकते हैं इसके प्रयोग हैं, या फिर ऐसा कुछ कहूँ कि इसकी उपयोगिता है। जो हमारे अंदर भार है, वेट के कारण ही हम ये बिल्डिंग्स बना पा रहे हैं, या फिर सड़कों पे चल पा रहे हैं, कोई चीज रखी है वो वहीं पे रखी हुई है, ये सब कुछ कारण इसी वेट के कारण। तो मतलब गुरुत्वाकर्षण हमारे दैनिक जीवन में हर समय हर जगह पे भाई उपलब्ध है और बहुत ही ज्यादा यूजफुल है, ठीक है। अब अगर हम इसी में बात करें तो हम ऐसा कह सकते हैं कि ये जो गुरुत्वाकर्षण का जो नियम था, जो गुरुत्वाकर्षण का नियम दिया गया, ये जो हमारी वैलिडिटी है सिर्फ पृथ्वी के लिए नहीं। अगर जब हम सैटेलाइट्स लॉन्च करते हैं तो वो सैटेलाइट्स भी जब रिवॉल्व करेंगे हमारे पृथ्वी के परितः, तो इन सैटेलाइट्स के भी रिवॉल्व करने के समय उनका गुरुत्वाकर्षण बल, उन सैटेलाइट्स का गुरुत्वाकर्षण बल पृथ्वी द्वारा लगाया गया उन पे जो गुरुत्वाकर्षण बल है, ये कैलकुलेट होती है और उसी के आधार पे वो चारों तरफ गति करते हैं भाई, ठीक है। क्या होता है अगर मैं ऐसा सिंपली बात करूँ तो भाई देखिए, अगर मैंने एक सिंपली सैटेलाइट को भी कंसीडर किया और ये ये एक मान लेते हैं पृथ्वी की ये चारों तरफ से हो गई एक, ये हो गया हमारा पृथ्वी की गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र और ये हो गई हमारी भाई पृथ्वी, ठीक है। अब क्या होना है, तो अब सिंपल सी बात समझते हैं कि ये हमारी पृथ्वी का जो गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र है, ये इस गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र में एक पथ पे ये जो बना हुआ है, ये एक पथ हो गया, एक ऑर्बिट हो गया। यहां पे एक सैटेलाइट है, ये एक हो गई भाई हमारी सैटेलाइट। अब ये सैटेलाइट पे क्या हो रहा है, तो आप पाएँगे कि सैटेलाइट पे दो चीजें चल रही हैं। एक तो इसके केंद्र से, बिल्कुल इस सैटेलाइट के केंद्र से पृथ्वी इसको अपनी ओर क्या कर रही है, आकर्षित कर रही है, तो इसको आके गिर जाना चाहिए। लेकिन वही दूसरी तरफ इसी ऑब्जेक्ट के ऊपर एक हमने इसको प्रक्षेप्य गति दे रखी है और इस प्रक्षेप्य गति के कारण ये सैटेलाइट इधर बाहर की तरफ मूव कर रहा है। यहां पे ये दो काम चले, एक इधर खींच रहा है और ये इसको क्या कर रहा है, बाहर की तरफ। तो ये जो सेंटर की तरफ खींच रहा है ये कौन सा बल है भाई, इसके ऊपर लगने वाला गुरुत्वाकर्षण बल। यहां पे क्या लग रहा है, गुरुत्वाकर्षण बल इधर लग रहा है। और जो गति हो रही है, जो विस्थापन हो रहा है, वो किधर हो रहा है भाई, ये परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, ये इधर की तरफ चल रही है। अगला जो पोजीशन अगर मैं मार्क करूंगा तो अगला पोजीशन ये होगा, इधर गति करेगी और इधर गुरुत्वाकर्षण बल लगेगा। अगर मैं और मार्क करूं तो यहां पे हो जाएगा भाई, इधर की तरफ गुरुत्वाकर्षण बल और ये इधर की तरफ गति। इसी कारण से ये गति करी, गुरुत्वाकर्षण बल इधर लग रहा है और इसका वेग इधर है, जो वेग की डायरेक्शन है वो इधर है, वेलोसिटी इसकी इधर है। इसी कारण से ये चारों तरफ क्या कर रहा है, रिवॉल्व कर रहा है, चक्कर लगा रहा है भाई, ठीक है। मतलब ये जो सैटेलाइट जिस तरीके से मूव कर रही है, इसी तरीके से हमारी पृथ्वी भी जो है वो सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा कर रहा है, या फिर अगर कहें तो पृथ्वी के चारों तरफ चंद्रमा भी इसी प्रकार से परिक्रमा कर रहा है, ठीक है। तो मतलब गुरुत्वाकर्षण जो है वो किस प्रकार से लगता है, क्या होता है और कितना ज्यादा महत्वपूर्ण है, कितना ज्यादा उपयोगी है, ये सब कुछ हम यहां तक में देख चुके हैं भाई। तो बाकी के कोर्सेज के लिए के लिए क्या करें भाई, तो आप अपने सर्च बॉक्स में लिखिए magnet brains dot com, आपके सामने आपके पूरे कोर्सेज ओपन हो जाएंगे, जहां पे आप अपने टॉप कोर्सेज को एक्सप्लोर कर सकते हैं। जैसे कि आप सीबीएसई इंग्लिश मीडियम से हैं, आप यूपी बोर्ड की प्रिपरेशन करना चाह रहे हैं या एनटीएससी या ओलंपियाड का प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप इसको टैप करेंगे, इससे रिलेटेड आपको सब कुछ यहां पे देखने को मिल जाएगा। अगर आप स्पोकन इंग्लिश चाहते हैं, इंग्लिश बोलना चाहते हैं, इसको टैप कीजिए, यहां पर आपको उससे जुड़ी चीजें मिलेंगी भाई। सीबीएसई Hindi Medium को टैप करेंगे, आपकी सभी क्लासेस ओपन हो जाएंगी। आप अपने क्लास पे जाएंगे, सपोज आप class 9th के हैं, आपने टैप किया, आपके सामने आपके सभी चैप्टर, सभी सब्जेक्ट के चैप्टर्स ओपन होने शुरू हो जाएंगे। Physics देखना चाहते हैं, आपने Physics को वॉच now किया, आपके सामने इससे जुड़ी चैप्टर्स ओपन होंगी, जिसमें एक ही फोल्डर के अंदर उसके कंसेप्ट वीडियोज, उसके one shot revision, exercise questions, numericals, previous year question paper, most important question और भी बहुत कुछ देखने को मिल जाता है भाई। टैप करेंगे, आपका वीडियो प्ले हो जाता है, जिसको आप कहीं पर भी पॉज कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, नोट्स प्रिपेयर कर सकते हैं और सबसे अच्छी बात भाई, यहीं से Next Video करके आप अपने अगले वीडियो पर जा सकते हैं। मतलब भटकने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है भाई। तो अभी के लिए इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसे अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, क्योंकि Magnet Brains Hindi लेकर के आया है six to twelfth free education, quality content और एक्सपीरियंस टीचर्स के साथ। तो बने रहिए Magnet Brains Hindi के साथ, हम मिलेंगे अपने अगले सेशन में। Thanks for watching.